नमस्कार। आज इस अंक में मैं लखनऊ की दो सनसनीखेज हत्याओं के बारे में बताऊंगा, जो वर्ष 2000 में हुई। ये दोनों बहुत बड़े अधिकारियों की हत्याएं थीं और जिससे फिर एक बार पुलिस दबाव में थी, पुलिस पर दबाव था कि इन हत्याओं के बारे में जल्दी से पता लगाया जाए। पहली हत्या हुई 23 जुलाई को सुबह छः बजे, हज़रतगंज, लखनऊ का दिल कहते हैं उसको, सबसे पॉश लोकेलिटी गोखले मार्ग, वो रास्ता जिस पर उत्तर प्रदेश का इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर है। डॉक्टर बच्ची लाल जो डीजी हेल्थ और फैमिली वेलफेयर थे, सुबह मॉर्निंग वॉक पर गए हुए थे। लौट के आते समय जैसे ही वो गोखले मार्ग पर पहुँचे, पीछे से आ रहे मोटरसाइकिल सवार दो बदमाशों ने उनके ऊपर ताबड़तोड़ गोलियाँ चलाईं और वो गिर पड़े। मौके पर ही उनकी मृत्यु हो गई। DG health, director general health, स्वास्थ्य विभाग का सबसे बड़ा पद, बहुत अच्छी रेपुटेशन के डॉक्टर थे। किसी दबाव या किसी की धमकी में न आने वाले अधिकारी थे और उनकी उनके डिपार्टमेंट में बहुत रिस्पेक्ट थी। वही होता है सवेरे सवेरे का समय, सुबह पुलिस की एक्टिविटी सबसे कम होती है, ड्यूटियों के बदलने का टाइम होता है। नेचुरल कॉल पे सभी पुलिसकर्मी जो ड्यूटी पर पिकेट में गश्त में होते हैं, उनके जाने का समय होता है। ये समय पुलिस का थोड़ा स्लो टाइम इसको कहते हैं, स्लो टाइम माना जाता है। इस समय पुलिस की एक्टिविटी थोड़ी स्लो होती है। गोली मारकर आराम से हत्यारे वहाँ से चले गए।
वायरलेस पर शोर हुआ, सभी अधिकारी, हज़रतगंज का मामला था, इंस्पेक्टर हज़रतगंज, सीओ हज़रतगंज, मैं एसपी सिटी था, बीबी बख्शी साहब एसएसपी थे, सभी लोग मौके पर पहुँचे। गंभीर घटना थी, बड़ी घटना थी। कोई क्लू मौके पर नहीं छोड़ा था सिवाय इसके कि कुछ सुबह जो मॉर्निंग वॉकर्स होते हैं, ज़्यादातर लोग तो पुलिस के सामने नहीं आते। अगर ये कहीं से पता लग जाए कि साहब पीछे फ़लाँ आदमी भी आ रहे थे और पुलिस उनके घर पहुंच जाए और उनसे पूछे कि साहब आपको कोई जानकारी है अगर तो बता दीजिए, आप भी सुबह मॉर्निंग वॉक पर थे जिस समय गोलियां मारी गईं, तो वो आदमी साफ इनकार कर देता था कि नहीं साहब हम तो थे लेकिन हम बाद में पहुँचे। अगला आदमी कहेगा हाँ साहब आवाज़ तो मैंने सुनी थी लेकिन मैंने देखा किसी को नहीं। तीसरा आदमी कहता है साहब मैं तो तब जान पाया जब वहाँ भीड़ इकट्ठा हो गई। अगर किसी की वहाँ दुकान होती है, चाय पानी के खोखे होते हैं जहाँ सामान्य रूप से सुबह पाँच बजे एक्टिविटी शुरू हो जाती है, अगर उससे पूछा जाए तो वो कहेगा साहब मैंने देखा किसी को नहीं, हाँ ये रोज़ जाते थे और रोज़ इसी समय आते थे, डॉक्टर साहब को मैं पहचानता था, लेकिन कौन मार के गया साहब? उससे ये पूछा जाता तो भाई पैदल थे, दोपहिया वाहन से थे, चार पहिया वाहन से थे, अब साहब मैंने देखा ही नहीं। अगर उससे पूछा जाए कि भाई तुम दुकान में कहाँ बैठते हो, बताए साहब हम यहाँ बैठते हैं। बोले यहाँ से तो साफ दिखाई देगा। बोले नहीं नहीं साहब मैं बर्तन साफ करने गया था पीछे की तरफ। ये कुछ सामान्य उत्तर हैं अगर किसी आई विटनेस का पता लग जाए और पुलिस उससे जानकारी करना चाहे तो। पूरा दिन माथापच्ची होती रही और आप जानते हैं लखनऊ राजधानी, वहीं आसपास डीजी हेडक्वार्टर, वहाँ से बहुत दूर नहीं माननीय मुख्यमंत्री जी का आवास, विधानसभा, और इतना मटेरियल बहुत है अखबार में इस मर्डर को, इस हत्या को पेंट करने के लिए कि कितनी गंभीर हत्या थी और कौन-कौन इसमें लापरवाह है। पुलिस की पिकेट 20 कदम पे लगती थी, चौकी 50 कदम पे थी, 200 कदम पे थाना था। इस तरह की बातें किसी भी इस तरह की सनसनीखेज हत्या में अखबार में आदमी पढ़ता है तो उसका मन व्याकुल होता है और उसको लगता है कि साहब अगर पुलिस अलर्ट होती तो यह हत्या न होती।
बिल्कुल क्लूलेस था। उनके घर वालों ने बताया कि साहब किसी तरह की कोई व्यक्तिगत रंजिश किसी से नहीं थी। प्रोफेशनल रंजिश के बारे में अगर कोई इस तरह की थी तो कोई इतना बड़ा कदम उठाएगा इसकी कल्पना नहीं थी। इतने बड़े पद पर पहुँचने के बाद अगर राइवलरी भी होगी किसी से तो समकक्ष अधिकारी से राइवलरी होगी, लेकिन इतनी ऊंचाइयों पर, इतने बड़े कद पर पहुँचने पर कोई भी प्रोफेशनल राइवलरी में इस तरह का कदम उठाएगा या उठाता है, ये भी बात अकल्पनीय थी। सारी टीम डीजी हेल्थ के ऑफिस पहुँची, टीमें बनाई गईं। एक टीम मौके पर जो कुछ भी मिला, कोई चश्मदीद है, किसी ने आते जाते देखा, उससे जानकारी करने का। देखिए, आज की तरह नहीं था तब। मैं बार बार रिपीट करता हूँ कि ये 2000, 2001 या उधर सत्तानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे, 2000 में सीसीटीवी का दौर नहीं था। आज अगर इस तरह का कोई क्राइम होता है तो चार टीमें तुरंत आने जाने के रास्तों पे चली जाती हैं, जितनी सीसीटीवी जिसके, चाहे वो पर्सनल हो चाहे सरकारी हों, किसी सिक्योरिटी एजेंसी के हों या किसी प्रतिष्ठान के हों, फ़ौरन उसकी रिकॉर्डिंग्स निकलवा ली जाती हैं। टाइमिंग को मैच कराया जाता है कि अगर ये इस सीसीटीवी के सामने से गुजरा होगा तो घटना के 10 मिनट पहले की होगी, या घटना करने के बाद अगर वो इस सीसीटीवी के सामने से गया होगा तो घटना के 15 मिनट बाद की फुटेज होगी। और लगभग हर बड़े बड़ी बड़े अपराध में, बड़ी आपराधिक वारदात में सीसीटीवी फुटेज से हत्या की गुत्थी सुलझाने में बहुत सहायता मिलने लगी है। लेकिन उस ज़माने में एक भी सीसीटीवी मुझे नहीं याद है कि जनपथ में किसी दुकान में एक दो सीसीटीवी के बारे में जानकारी के अलावा लखनऊ शहर में कहीं पर किसी सार्वजनिक स्थान पे कोई सीसीटीवी लगी हुई थी। आज हर गली कूचे में है। तो एक टीम तो लगाई गई इसलिए कि आप लोगों से जानकारी कर लें, कौन लोग गए, कौन लोग आए, घटना के पहले किसी चाय की दुकान, पान की दुकान पे कौन लोग खड़े हुए थे। तो ये टीम बड़ी होती है, इसमें एक एक सब इंस्पेक्टर, चार चार सिपाही करके आ, कई जगह लोगों को लगाया गया और ये कहा गया कि अगर कोई मुफीद सूचना मिलती है तो आप उसको तत्काल पहुंचाएं। एक दूसरी टीम डीजी हेल्थ के ऑफिस पहुंची।
वजीरगंज में ये ऑफिस है। वहाँ बाबुओं को छोड़ के जिनका वहाँ रहना बहुत ज़रूरी है, कक्ष का ताला खोलने के लिए, अलमारी का ताला खोलने के लिए, रजिस्टर पर सिग्नेचर कराने के लिए, उसके अलावा कोई नहीं मिला। बारह बज गया। फिर एक एक करके पूछा गया, जो वहाँ पे डीलिंग असिस्टेंट्स होते हैं अलग अलग काम के, जैसे विभाग के टेंडर का, विभाग में अपॉइंटमेंट्स का, विभाग में पेमेंट्स का, विभाग में जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग का, ये जो लोग डीलिंग असिस्टेंट होते हैं, ज़्यादा संभावना इसी में होती है कि उसी में किसी आ, किसी को कोई व्यक्तिगत आघात लगा हो या किसी का कोई आर्थिक नुकसान या फ़ायदा, नुकसान हुआ हो या फ़ायदा होने से रह गया हो। रात भर ऑफिस खुलवाया गया और सब धीरे धीरे जो हर ऑफिस में आप जानते हैं एक दो गुट होते हैं। एक जो वर्तमान व्यवस्था का विरोधी होता है, जो वहाँ पर अधिकारी जो व्यवस्था के लिए जो इनकी ज़िम्मेदारी होती है उनका विरोधी गुट भी होता है। धीरे धीरे पता करते करते ये पता किया गया कि साहब इसमें कुछ अपॉइंटमेंट्स का चक्कर, ऐसा लगता है कि प्राइमरी इसमें कोई अपॉइंटमेंट्स का चक्कर है। बहुत से लोग इसमें पूछताछ के लिए बुलाए गए, उठाए गए। धीरे धीरे बातें खुलनी हुई कि आखिर कौन कौन लोग यहाँ पर आते हैं जो टेंडर्स के लिए हैं। और बात आते आते टिकी जो बाहुबली निर्वाचित सदस्य हैं जौनपुर से, लखनऊ यूनिवर्सिटी में भी उनके कारनामे मैंने आपको पहले बताए हैं, विधायक और सांसद रह चुके हैं, उन्हें भी लाया गया। उनसे भी बहुत डिटेल इन्वेस्टिगेशन इंटरोगेशन हुई। सभी स्तर के अधिकारियों ने बहुत लंबी पूछताछ की। हफ्ते निकल गए, दस दिन हो गए, पंद्रह दिन हो गए और बहुत किसी हम लोग किसी निश्चित स्थान तक, किसी निश्चित नतीजे तक नहीं पहुँच पाए। व्यक्तिगत रंजिश वाली बात रूल आउट हो गई, अवैध संबंधों की बात रूल आउट हो गई, प्रोफेशनल राइवलरी की बात पर सब आकर अटक रहे थे। उस बात में भी बहुत दम नहीं लगा। बात यही हुई कि इसमें ज़रूर, चूँकि बहुत बड़े बड़े टेंडर्स होते हैं, बहुत बड़े बड़े ठेके पट्टी उठाए जाते हैं। तो अब ये देखा गया कि इस वर्ष या इसके पहले वर्ष ट्रेडिशनली वो ठेका कौन लेता था और अब इस बार वो ठेका किसको मिलना था, मिलने वाला था या मिल गया था, ये सब डिटेल में जानकारी करते करते ये बात यहाँ पर आकर रुकी कि इसी में से कहीं पर हत्या का कारण छिपा हुआ है। पूर्वांचल के जो बड़े माफिया ग्रुप थे, जो अब धीरे धीरे घुस रहे थे इन सब इस तरह के टेंडर में, शिक्षा विभाग में, स्वास्थ्य विभाग में, जहाँ जहाँ बड़ा सरकारी धन इन्वॉल्व था, टेलीफोन में, उनको एक एक करके टटोला गया। माननीय पूर्व सांसद, पूर्व विधायक धनंजय सिंह से लंबी पूछताछ हुई। बड़ा नेचुरल है कि वो कोई ऐसा क्लू नहीं देंगे, वो सब हर फन के माहिर थे कि ऐसा कुछ उनके द्वारा किया या कराया गया है। पुलिस छोटे छोटे टुकड़ों को जोड़कर देख रही थी। बात वहाँ आकर फंसने लगी, अटकने लगी, लेकिन कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा क्लू इस पर आ रहा था। हम लोग लगभग इस निष्कर्ष पे पहुँच गए थे कि कराया तो इन्हीं लोगों के द्वारा है, किया किसने है ये बहुत ज़रूरी है। जब तक इस एंड पर करने वाला नहीं मिलेगा, किसी के ऊपर इस तरह से आ, कह देना बिना किसी साक्ष्य के। और बात ये तय पाई गई, सब लोगों ने मिलकर बैठकर ये तय किया कि सबसे पहले मारने वाला जो जिसने मर्डर किया है उसकी अरेस्ट ज़रूरी है, बिना उसकी अरेस्ट के हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाएंगे। इसी बीच 25 दिसंबर यानी पाँच छः महीने बाद 2000 को महानगर में निशातगंज में गली नंबर मुझे ध्यान नहीं आ रहा, शायद गली नंबर एक में ही उनका मकान था, डॉक्टर राधेश्याम शर्मा, वो भी डायरेक्टर के पद पर थे, सीएमओ थे, स्वास्थ्य महानिदेशालय में उनकी पोस्टिंग थी। शाम के करीब पाँच छः बजे वो अपनी क्लिनिक पे बैठे हुए थे। उनका घर रेजिडेंस कम क्लिनिक जहाँ पे था।
दो लोग अपने को मरीज बताकर घुसे और कई गोलियाँ मार दी। एक झटके से, एक शौक से हम लखनऊ पुलिस अभी उभरी नहीं थी, ये दूसरा बड़ा झटका लगा। गंभीर अवस्था में उनको केजीएमसी लाया गया, एडमिट किया गया। कुछ देर तक सर्वाइव किए, बाद में उनकी भी मृत्यु हो गई। फिर वही पुलिस की पुरानी कहानी, दरोगा जी ने बताया कि बस साहब ये उसी से रिलेटेड है, बस साहब मोडस ऑपरेंडी भी वही है, गोया कि बस वही मुलजिम होंगे, लेकिन ये पूछने पे कि कौन होंगे इसका कोई सही जवाब नहीं दे पा रहा था। हमारे सीओज़ इस बार ज़्यादा प्रेशर था गवर्नमेंट का, सीओज़ को, सीओज़ के नेतृत्व में टीम यानी डिप्टी एसपीज़ के नेतृत्व में टीम बनाई गई कि शहर में दो दो सीनियर मोस्ट डॉक्टर्स सरकारी पदों पर आसीन, उनकी हत्या हुई है और पुलिस अभी किसी कंक्लूज़न पर नहीं पहुँची है। उनकी पत्नी, धर्मपत्नी श्रीमती रीता शर्मा ने ये बताया कि साहब एक घंटे पहले ही फ़ोन पर डॉक्टर साहब को, डॉक्टर राधेश्याम शर्मा को यह अवगत कराया गया था कि उनको एक्सटेंशन मिल गया है, वो रिटायर होने वाले थे, उनको एक्सटेंशन मिल गया है। और इस खबर को वो सेलिब्रेट कर ही रहे थे, लोगों को बता रहे थे, खुश थे कि एक घंटे बाद ही उनकी हत्या हो गई। ऐसा लगा कि अब फिर ये आ, सुई डॉक्टर बच्ची लाल की तरह डिपार्टमेंट की तरफ ही जा रही है। व्यक्तिगत किसी से कोई रंजिश नहीं थी, व्यक्तिगत प्रॉपर्टी की कोई रंजिश के बारे में भी उनका बेटा, जहाँ तक मुझे याद है डॉक्टर आर्या का, वो उस समय पायलट था, एयरफोर्स में पायलट था या किसी प्राइवेट कंपनी में था, इतना मुझे ध्यान नहीं है, काफ़ी पहले की बात हो गई, बीस साल हो गए लगभग इस बात के। उसने भी काफ़ी मेहनत की, छुट्टी लेकर आया, उसने सब जगह दौड़ भाग की, बात की, अपने फादर के कोलीग से बात की और लोगों से बात की, लेकिन कोई ऐसी बात उस परिवार को भी समझ में नहीं आई।
डॉक्टर आर्या की श्रीमती जी, रीता शर्मा जी डॉक्टर शर्मा की श्रीमती जी, रीता शर्मा जी, वो ज़रूर थोड़ा थोड़ा हिंट कर रही थी। और जो भी वो हिंट कर रही थी उसके बारे में पुलिस की टीम मुख्यालय में जाकर उसकी पुष्टि करती थी और कि जो वो बात बता रही हैं, क्योंकि उनका जो कुछ भी उनकी जानकारी थी वो डॉक्टर साहब ने जो शेयर की होगी, घर आने पर जो शेयर करते थे वही जानकारी थी। उनका कोई ऑफिस में कभी वो जाती नहीं थी, ऑफिस में कोई उनका बहुत दखल नहीं था। तमाम चीज़ें बताने के बाद जो बात, जो पुष्टिकारक बातें समझ में आई, बात ये समझ में आई कि उस समय जो <clears throat> डीजी हेल्थ थे doctor Harish Chand Vaishya, DG doctor H C Vaishya, वहाँ पर करीब 600 नर्सों की का रिक्रूटमेंट और उनका, उनकी ट्रेनिंग गवर्नमेंट से आई थी जो डीजी हेल्थ को करना था और उन्होंने किया भी। और ये जब थोड़ा सा, चूँकि एक हत्या भी नहीं सुलझ पाई थी, दूसरी हत्या हो गई, तो इस बार पुलिस थोड़ा कड़ाई से पेश आ रही थी ऑफिस के लोगों से। हालांकि डॉक्टर से या स्वास्थ्य विभाग के लोगों से कड़ाई से पेश आना बड़ा बड़ा चैलेंजिंग काम होता है, बड़ा रिस्की होता है, क्योंकि ये अपनी गलतियों को छिपाने के लिए या दबाव बनाने के लिए ज़रा सा भी किसी के साथ दुर्व्यवहार हो जाए, ज़रा सा थोड़ी सी भी जाति हो जाए, तो ये पूरे प्रदेश में स्ट्राइक पर चले जाते हैं। और कोई भी आ, सरकार हो, कोई भी इस्टेब्लिशमेंट हो, स्वास्थ्य सेवाओं, पूरी की पूरी स्वास्थ्य सेवाओं का ठप हो जाना उसके लिए कभी हितकारी नहीं होता और कभी अप्रिशिएट नहीं किया जाता। और अल्टीमेटली होता यह है कि जो कोई भी उनके साथ इस तरह का करता है उसका नुकसान होता है। ये बात सभी लोग जानते हैं, पुलिस में भी सब लोग जानते हैं। इसलिए एक लिमिट के भीतर टाइट करके और जो और तमाम तरीके हैं पूछताछ करने के, उससे पुलिस ने पूछताछ शुरू की। उसी पूछताछ में ये निकल कर आया कि इन 600 नर्सों की भर्ती में बहुत बड़े पैमाने पर पैसा लिया गया। श्रीमती रीता शर्मा, फिर ये आ, उन्होंने उन पर शक किया और डॉक्टर एच सी वैश्य को इसमें एक्यूज्ड बनाया गया। साक्ष्य इकट्ठा करना आवश्यक था क्योंकि वो उस समय डायरेक्टर हेल्थ थे, डॉक्टर हरीश वैश्य। बात खुलते खुलते तब खुली जब डॉक्टर रीता शर्मा जी ने, श्रीमती रीता शर्मा ने ये बताया कि इसमें काफ़ी पैसा इकट्ठा हुआ था और इस पैसे में डॉक्टर राधेश्याम शर्मा का जो हिस्सा था वो डॉक्टर वैश्य ने नहीं दिया।
और कभी इसका जिक्र करने पर उन्होंने ये कहा कि ज़्यादा तेज़ी पकड़ोगे तो बच्ची लाल की तरफ मारे जाओगे। ये बात सुनकर सब चौंक गए। काफ़ी देर में उन्होंने इस बात को बताया। फिर इस बात की जानकारी भी की गई तो ये पता लगा कि जब वो हॉस्पिटल में भर्ती थे गोली लगने के बाद डॉक्टर राधेश्याम शर्मा, उस समय डॉक्टर एच सी वैश्य उनको देखने भी गए थे और वहाँ उस समय वो होश में थे, हल्की हल्की बात कर रहे थे। वहाँ भी उन्होंने कोई कठिन बात, कठोर बात या कोई इस तरह की बात की थी और घर वालों ने जो भी वहाँ मौजूद थे उसका विरोध किया था। फिर डॉक्टर रीता शर्मा ने ये बताया कि एक पार्टी में भी डॉक्टर वैश्य ने जब इसी बाबत चूँकि खटास हो गई इन लोगों में, तो इसी बाबत उन्होंने कहा होगा पैसे हमारे नहीं मिले हैं। डॉक्टर वैश्य ने तब भी ये धमकी दी थी कि औंधे पड़े मिलोगे सड़क पे जैसे बच्ची लाल पड़े मिले थे। देखिए, ये बहुत इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि तीन लोग, दो जिनकी मृत्यु हो गई और तीसरा स्वास्थ्य विभाग के सर्वोच्च पद पर विराजमान व्यक्ति, वो भी डॉक्टर, तीनों पेशे से डॉक्टर, तीनों के ऊपर प्रदेश की स्वास्थ्य विभाग का जिम्मा और तीनों के बीच किस किस तरह की बात हो रही है और किस किस तरह की बात निकल कर आ रही है। सभी साक्ष्यों को इकट्ठा करने के बाद इस घटना के कोई सात आठ महीने बाद जब सब साक्ष्य इकट्ठा हो गए, ये साक्ष्य मिल गए, पैसों के लेन देन के साक्ष्य भी मिल गए, रिक्रूटमेंट में जो पैसे लिए गए थे उसके साक्ष्य भी मिल गए। सारे साक्ष्यों को इकट्ठा करने के बाद उस उस समय के डीजी हेल्थ doctor H C Vaishya को पुलिस ने गिरफ्तार किया। चार्जशीट लगाई गई और वो जेल भेज दिए गए। 6 सितंबर 2001 को कोर्ट में डॉक्टर शर्मा, डॉक्टर राधेश्याम शर्मा की पत्नी ने अपना बयान दर्ज कराया और अपने बयान में उन्होंने इस सारी बात का उल्लेख किया कि किस तरह से उन 600 नर्सों के रिक्रूटमेंट और ट्रेनिंग में कितना पैसा सरकार से आया था और कितना जिनका रिक्रूटमेंट किया गया उनसे लिया गया था, किस पैसे, इस पैसे की बंदरबांट में किस तरह से डॉक्टर शर्मा को उन्होंने धमकाया और बाद में बदमाशों ने गोलियों से उनकी जान ले ली। ये सारी बात कोर्ट के कोर्ट में बयानों में आई।
फिर वही परेशानी की मारने वाले कौन थे? डॉक्टर बच्ची लाल के हत्यारों का भी पता नहीं लगा था और तब तक ये घटना हो गई। खैर, बाद में इन दोनों घटनाओं में हत्यारे भी पकड़े गए, जेल भी भेजे गए। लेकिन जो जो घटना के पीछे के कारण धीरे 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 आए, वो बहुत ही शॉकिंग थे किसी भी सभ्य समाज के लिए। जिस डॉक्टर को हम भगवान के रूप में जानते हैं, वो एक दूसरे को मारने काटने पर उतारू हैं, पैसे के लिए, प्रतिष्ठा के लिए, पद के लिए, लालच के लिए। और बाद में, बहुत बाद में ये मर्डर यहीं पे नहीं, ये तो वो मर्डर मैं बता रहा हूँ जो जब मैं एसपी सिटी था उस दौरान हुए थे। और उस दौरान करीबन आठ महीने तक हम लोगों ने कितना प्रेशर झेला था, लखनऊ पुलिस ने कितना प्रेशर झेला था। उसके बाद भी हम लोगों के वहाँ से हटने के बाद भी कई बहुत ही सीनियर डॉक्टर्स की हत्याएँ हुई। और सब में यही आया कि स्वास्थ्य विभाग में होने वाले जो स्वास्थ्य विभाग चूँकि बहुत बड़ा बजट होता है, बहुत इसमें डब्ल्यू एच ओ का भी बजट होता है, तमाम और जो संगठन हैं उनका बजट, उनका पैसा आता है। और कोई भी सरकार हो बहुत पैसा स्वास्थ्य पे खर्च करती है, क्योंकि ये अल्टीमेटली वही चीज़ है जो जो आ, किसी भी गाँव में किसी गरीब व्यक्ति के इलाज के लिए या शहर में किसी के इलाज के लिए आ, उस तक उससे संबंधी जो सुविधाएँ हैं उसको जनरेट करने के लिए, क्रिएट करने के लिए पैसा खर्च किया जाता है। और इसकी बंदरबांट में ये दो बड़ी हत्याएँ हुई और हत्या कराने वाले भी उनसे भी बड़े पद में डॉक्टर, डायरेक्टर हेल्थ जो गिरफ्तार करके जेल भेजे गए थे। जेल में इस ट्रायल का क्या हुआ ये मुझे बहुत जानकारी नहीं है। और घटना उस समय हम लोगों ने जब जब इसकी बात की होगी, अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे, बहुत ढेर सारी खबरें इस संबंध में निकली थी और बहुत थू-थू हुई थी, बहुत किरकिरी हुई थी इस विभाग की। और उसके बाद ही इसमें करेक्टिव मेजर्स लिए गए, करेक्टिव स्टेप्स लिए गए। अब उसमें कितना सुधार है ये आप बेहतर जानते होंगे, आप बेहतर डिसाइड कर सकते हैं कि पहले से और अब में क्या सुधार है। हालांकि एक बात तो ज़रूर है कि सोशल मीडिया के चलन के बाद, यानी पिछले पाँच सात सालों में, आप मैक्सिमम कह लें दस सालों में, किसी भी विभाग के किसी भी गलत काम को उजागर होने में बहुत समय नहीं लगता है। उस समय जो ये दो हत्याएं हुई थी, ये जब तक हत्या ये दोनों नहीं हुई थी तब तक उस विभाग में ऐसा भी होता है इसके बारे में कल्पना नहीं की थी किसी ने। कम से कम जो विभाग के बाहर के लोग हैं, हम लोग जैसे पुलिस में हैं या दूसरे लोग जिनका स्वास्थ्य विभाग से संबंध नहीं है, वो कल्पना नहीं कर सकते थे कि इतने वरिष्ठ लेवल पर, इतने बड़े सरकारी पद पर रहते हुए। और इतनी घिनौनी हरकत की गई, इतनी क्रूर हत्याएँ की गई, इतने अपराध करने में किसी को हिचक नहीं हुई, वो सिर्फ इसलिए कि उसमें पैसा इन्वॉल्व था, पैसे का लिया जाना, पैसे का दिया जाना, ये सब इन्वॉल्व था। तो ये इस ये दो हत्याएँ जिसने उस समय लगभग दस महीने तक पूरे शहर को हिला के रखा था, बल्कि पूरे प्रदेश को हिला के रखा था। जो लोग इसमें सामने आए, जो जिन लोगों से हत्याएँ कराई गईं, वो भी आ, कम चौंकाने वाला नहीं था। बहुत प्रभावशाली थे, राजनीतिक रूप से प्रभावशाली थे और बड़ा उस समय उनका बड़ा जोर था और पूछताछ में बहुत सी चीज़ें हम लोगों को पता लगी। इस तरह के और बहुत से रैकेट उसी दरमियान, इसी विवेचना के दरमियान जो स्वास्थ्य विभाग में चल रहे थे, उनका पता लगा। ट्रांसफ़र के बारे में एक घोटाला इसी के बाद पता लगा था कि फ़र्जी अपॉइंटमेंट लेटर बनवा के मुख्यालय से स्वास्थ्य का जो हेडक्वार्टर है लखनऊ में, फ़र्जी अपॉइंटमेंट लेटर बनवा के, फर्जी फर्जी सर्विस बुक बनवा के, फ़र्जी ट्रांसफ़र ऑर्डर बनवा के किसी भी व्यक्ति को बड़ी बड़ी लंबी बड़ी मोटी रकम लेके उस जनपद में स्वास्थ्य विभाग में ज्वाइन करा दिया जाता था और वो सरकारी ख़जाने से पैसा लेता रहता था, जबकि न तो उसने कभी एग्ज़ाम दिया था, न ऐसे अपॉइंटमेंट का कोई नोटिफिकेशन आया था, न ऐसे अपॉइंटमेंट के बारे में सरकार को कुछ पता था। अपने लेवल पे ये सारी धांधली वहाँ चलती रही। इसका भी भंडाफोड़ इसी घटना के बाद जब कागजातों की जांच हो रही थी उसी में पता लगा था। उसमें मुकदमे लिखे गए थे, बहुत ढेर सारे मुकदमे प्रदेश भर में लिखे गए थे और ऐसे सभी लोगों को चिन्हित किया गया था जो इस तरह के फ़र्जी अपॉइंटमेंट लेटर, फ़र्जी सर्विस बुक और फ़र्जी ट्रांसफ़र ऑर्डर पर अपने अपने जगह पर नौकरी कर रहे थे। आज बस इतना ही। उस समय उस दौर के जब मैं एसपी सिटी था तब की और घटनाओं के बारे में, अपराध की और परिस्थितियों के बारे में, अपराध में किस तरह से पुलिस जूझा करती थी उसके बारे में अगले पार्ट में बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।